नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे कई बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी टीईटी को लेकर। इसके अलावा इक्यावन हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, साथ ही TGT PGT, इसके अलावा अगर बात की जाए पीईटी की कट ऑफ को लेकर। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं, कल देर रात को पीईटी को लेकर यहाँ से जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया था, जिसके अंदर शासन की तरफ से अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से नोटिफिकेशन जारी करते हुए जानकारी दी गई कि एएनएम भर्ती की जो परीक्षा है वो 8 मई को देखने के लिए मिलेगी और उसके अंदर जो कट ऑफ आप सभी के लिए निर्धारित की गई उसके बारे में भी जानकारी आप सभी को मिल गई। उसी क्रम में आज के समाचार पत्रों में भी आप सभी को जानकारी देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद हम बात करेंगे लेखपाल को लेकर। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलता है, अगर बात की जाए एएनएम भर्ती को लेकर 8 तारीख को करवाई जाएगी मुख्य परीक्षा। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से स्वास्थ्य कार्यकर्ता के रिक्त पदों की भर्ती को लेकर मुख्य परीक्षा का ऐलान कर दिया गया है। अब जो आप सभी की परीक्षा होगी वो 8 मई को देखने के लिए मिलेगी। 9212 पदों मुख्य परीक्षा के लिए 19,000 अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। परीक्षा नियंत्रक दिनेश ने बताया कि प्रवेश पत्र जारी करने को लेकर मुख्य परीक्षा के शुल्क के संबंध में वेबसाइट के माध्यम से अलग से जानकारी दे दी जाएगी। आयोग ने ऐसे अभ्यर्थी को मुख्य परीक्षा में शॉर्टलिस्ट करने का फैसला लिया है जिन्होंने प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी के अंदर 1 से लेकर अगर बात की जाए 100 तक के नंबर प्राप्त किए हैं। भले ही आप सभी का 1 हो या 2 हो या फिर 3, सभी इसके अंदर यहाँ पर मुख्य परीक्षा में बैठने का मौका मिलेगा। लेकिन जब पीईटी की कट ऑफ को लेकर एएनएम के अंदर ऐसा देखने के लिए मिला तो यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये था कि लेखपाल भर्ती के अंदर क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे भी बहुत सारे अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। हालांकि एएनएम भर्ती के अंदर आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या सिर्फ 19,000 के समथिंग है, लेकिन जब बात आती लेखपाल भर्ती को लेकर तो यहाँ पे आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या लाखों में है। हालांकि अभी इस मुद्दे को लेकर विचार किया गया है कि कट ऑफ अलग से बनाई जाएगी या फिर लेखपाल भर्ती के अंदर भी एएनएम भर्ती की तरह सभी अभ्यर्थियों को बैठने का मौका दिया जाएगा। इसको लेकर अभी कुछ भी कह पाना पूरे तरीके से संभव नहीं है। वजह यह है कि यहाँ पे आवेदन की संख्या कम थी, जिसके चलते आयोग की तरफ से सभी को यहाँ पे मौका दे दिया गया है। लेकिन लेखपाल भर्ती के अंदर आवेदन की संख्या बहुत ज़्यादा होगी। अगर 1 से लेकर 99 तक कह दिया जाएगा तो हो सकता है कि लेखपाल भर्ती के अंदर 10 से 11 लाख अभ्यर्थी परीक्षा देने भी चले जाएं। ऐसे में आयोग के माध्यम से इसको लेकर कुछ न कुछ कट ऑफ का निर्धारण किया जाएगा। जैसे कि पहले बताया गया था कि पदों के सापेक्ष 15 गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा, हो सकता है उसके अंदर 20 से 25 गुना को लेकर बुलाया जाए। इसके संबंध में चेयरमैन से एक मुलाकात भी की जाएगी, जानने का प्रयास भी होगा, जो भी जानकारी निकलेगी आप सभी को दे दी जाएगी। ऐसे में लेखपाल भर्ती के अंदर कट ऑफ को लेकर जो अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं उनके लिए आवश्यक यही है कि आप सभी अपनी प्रिपरेशन करते रहें, क्योंकि अभी तक उसके बारे में कट ऑफ की कोई घोषणा नहीं की गई है। हालांकि एएनएम के अंदर सभी छात्रों को मौका दिया गया है, क्योंकि वहां पर सिर्फ 19,000 आवेदन थे, लेकिन लेखपाल के अंदर एक बड़ी संख्या में आवेदन है।
हालांकि बहुत सारे अभ्यर्थियों की तरफ से मांग की गई थी कि लेखपाल भर्ती के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को बैठने का मौका दिया जाए। छात्रों की मांग तो ये भी थी कि दो से लेकर तीन लाख अभ्यर्थियों को लेखपाल भर्ती में बैठने का मौका मिले। इसी बीच बहुत सारे छात्रों के मन में एक सवाल ये भी था कि लेखपाल भर्ती का जो एग्ज़ाम होगा वो कब तक करवाया जा सकता है, क्योंकि इसको लेकर जो संभावना थी मई के अंदर बन रही थी, लेकिन मई के अंदर एएनएम की परीक्षा होने के चलते अब इसकी संभावना पूरे तरीके से ख़त्म होती दिखाई दे रही है और लेखपाल भर्ती को लेकर जो आपकी परीक्षा होगी वो आपको जून के अंत में देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि UPSSSC पूरे तरीके से स्लो आयोग है। अगर वो चाहते तो अप्रैल के अंदर ही परीक्षा को करवा सकते थे एएनएम को लेकर, लेकिन उन्होंने मई को चुना। मई के बाद में जून में परीक्षा लेखपाल की होगी और उसके बाद जो भी पेंडिंग परीक्षा है उनको यहाँ से करवाया जाएगा। बाकी जो भी अपडेट होगी इस चैनल के माध्यम से लगातार आप सभी को मिलती रहेगी। लेकिन इसी बीच अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है इक्यावन हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कल की तारीख में बेसिक शिक्षा विभाग में एक बैठक देखने के लिए मिली, जिसको लेकर मैंने एक डिटेल वीडियो भी आपको बनाया था, जिसमें शासन की तरफ से जानकारी दी गई कि विद्यालय हमारे पास एक लाख पैंतीस हज़ार के समथिंग है, एक करोड़ अस्सी लाख अभ्यर्थी उसके अंदर पढ़ते हैं और उनको पढ़ाने के लिए हमारे पास छः लाख पाँच हज़ार शिक्षक हैं, जिसका अनुपात निकाल करके देखा जाए तो ट्वेंटी नाइन दशमलव के समथिंग सात छः आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। ऐसा यहाँ पे शासन की तरफ से जानकारी दी गई थी। लेकिन उसी में मैंने आप सभी को बताया था कि इसके अंदर शिक्षा मित्रों के पदों को जोड़ा गया है, इसके अलावा अनुदेशकों के पदों को जोड़ा गया है और उन सभी को जोड़कर यहाँ पे शिक्षक बना दिया गया है। जब से नए बेसिक शिक्षा मंत्री बने हैं, छात्रों की उम्मीद थी कि उनके माध्यम से नई भर्तियों को लेकर जानकारी दी जाएगी। मैं आप सभी को बयान भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी यहाँ से देखें कि रिक्त पदों के विज्ञापन जारी करने की मांग को लेकर बेसिक शिक्षा विभाग में प्राथमिक शिक्षकों के रिक्त पदों पर विज्ञापन जारी करने की मांग को लेकर प्रतियोगी छात्रों ने ज्ञापन दिया। साथ ही बेसिक शिक्षा मंत्री को दिए गए ज्ञापन के अंदर प्रतियोगी छात्रों ने मांग की कि उनहत्तर हज़ार के पहले की अगर बात की न्यायालय में दिए गए शपथ पत्र के अंदर इक्यावन हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती को लेकर छात्रों की तरफ से मांग रखी गई, जिसमें उनका कहना है कि पिछले तीन सालों से पंद्रह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी कहीं ना कहीं भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए कल की तारीख में बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से दिए गए बयान को समझे तो उनके माध्यम से जानकारी दी गई।
करके उनको पूरा करेंगे।
आपके विभाग में सबसे बड़ी एक शिक्षक भर्ती को लेकर के हर सरकार कोई भी हो लेकिन यह मसला हमेशा रहता है, उससे कैसे निपटना है या उसको लेकर के कोई नई व्यवस्था लाने का प्लान है?
देखिए, नई व्यवस्था नहीं, इसमें से काफी सारे केसेस ऐसे हैं जो कि कोर्ट में पेंडिंग है और जिनमें कोर्ट का डिसीजन आना है, तो जब तक कोई कोर्ट का गाइडलाइन नहीं आ जाती तब तक हम उस पर कार्य नहीं कर सकते। लेकिन मेरा प्रयास रहेगा जितने भी ऐसे पेंडिंग केसेस हैं इन सबको प्रायोरिटी पे टेकअप करके गवर्नमेंट की तरफ से इन केसेस में कोई भी ढिलाई नहीं करके उनको पूरा करेंगे।
आपके विभाग में सबसे बड़ी एक शिक्षक भर्ती को लेकर के हर सरकार कोई भी हो, लेकिन यह मसला हमेशा रहता है, उससे कैसे निपटना है या उसको लेकर के कोई नई व्यवस्था लाने का प्लान है?
देखिए, नई व्यवस्था नहीं, इसमें से काफ़ी सारे केसेस ऐसे हैं जो कि कोर्ट में पेंडिंग है और जिनमें कोर्ट का डिसीजन आना है, तो जब तक कोई कोर्ट का गाइडलाइन नहीं आ जाती तब तक हम उस पर कार्य नहीं कर सकते। लेकिन मेरा प्रयास रहेगा जितने भी ऐसे पेंडिंग केसेस हैं इन सबको प्रायोरिटी पे टेकअप करके गवर्नमेंट की तरफ से इन केसेस में कोई भी ढिलाई नहीं।
तो मतलब यहाँ से साफ हो जाता है कि शासन की तरफ से या फिर अगर बात की जाए बेसिक शिक्षा मंत्री के माध्यम से उनका जो फोकस है उन भर्तियों को लेकर जो भर्तियां पहले से न्यायालय के अंदर लटकी हुई हैं, या फिर वो भर्तियां जो कि कहीं ना कहीं न्यायालय से कहीं ना कहीं लंबित हैं, या फिर उनको लेकर अभी छोटे मोटे काम बचे हुए हैं, जैसे कि अड़सठ हज़ार, उनहत्तर हज़ार और भी तमाम ऐसी भर्तियाँ। नए बेसिक शिक्षा मंत्री के माध्यम से भर्तियों को लेकर स्पष्ट जानकारी दी जा रही है। उनका कहना है कि पहले जो लंबित मामले उन सभी को क्लियर किया जाएगा। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जो भी आदेश हैं, जो भी आरक्षण विवादित भर्तियां हैं, उन सभी को पूरा करने का प्रयास होगा और वो जब भर्तियां पूरी हो जाएंगी उसके बाद आपको आगे की चीज़ें देखने के लिए मिल सकती हैं। इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो नई भर्ती को लेकर छात्रों ने मांग तो रखी है, लेकिन बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से अभी तक ऐसा कुछ खास देखने के लिए नहीं मिला है भर्तियों के संबंध में। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी TGT PGT शिक्षक भर्ती को लेकर। यहाँ पे दोस्तों आप सभी को जानकारी भी है कि यूपी TGT PGT शिक्षक भर्ती को लेकर काफ़ी लंबे समय से छात्रों की तरफ से मांग की जा रही है। उसी के क्रम में छात्रों की तरफ से लगातार नई भर्ती को लेकर मांग रखी जा रही है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि समायोजन के बाद जारी होगा TGT PGT भर्ती का विज्ञापन। प्रतियोगी छात्रों की तरफ से कल की तारीख में धरना प्रदर्शन करके माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सचिव नवल किशोर से मुलाकात की गई और यहाँ पर अधियाचन से अगर बात की जाए पुराने बचे हुए अभ्यर्थियों को नौकरी देने मतलब कि समायोजन किए जाने की मांग रखी गई। इसके साथ ही अगर बात की जाए नई भर्ती के विज्ञापन को लेकर ही मांग रखी गई। चयन बोर्ड के माध्यम से बार बार की तरह लॉलीपॉप दे दिया गया। उनका कहना है कि समायोजन के बाद से भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, लेकिन आप जानते हैं कि 8 अप्रैल के बाद से चयन बोर्ड के अंदर कोई अधिकारी नहीं बचेगा, पूरे के पूरे तरीके से चयन बोर्ड भंग हो जाएगा। फिर उसके बाद भर्तियाँ कैसी होंगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। इसी बीच अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी टीईटी को लेकर। काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी यूपी टीईटी परिणाम का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन ऐसे में जो अधिकारियों के माध्यम से जानकारी मिल रही है उसको समझा जाए तो यूपी टीईटी की जो आंसर की है वो 8 या 9 अप्रैल को जारी कर दी जाएगी। अभी तक पीएनपी सचिव के माध्यम से जो परीक्षा के परिणाम घोषित करने को लेकर जानकारी मांगी गई थी उसको लेकर शासन को एक बार फिर से नोटिस भेजते हुए याद दिलाया गया है कि यूपी टीईटी का परिणाम जारी कर दिया जाए और इसको लेकर शासन की तरफ से अनुमति दे दी जाए। तो उसी को लेकर पीएनपी के माध्यम से आगामी आठ या नौ तारीख को इसकी जो उत्तर कुंजी है वो जारी कर दी जाएगी। अगर संभव हुआ तो आठ या नौ को ही आपका परिणाम घोषित हो जाएगा और नहीं होता है तो आपको दस तारीख के आसपास आपका परिणाम जारी करने को लेकर पीएनबी के माध्यम से एक नया प्रस्ताव बनाकर शासन को भेजा गया है। अगर शासन मंजूरी दे देता है तो इन्हीं तारीखों में आप सभी का परिणाम घोषित हो जाएगा। लेकिन ये होगा तभी जब शासन यहाँ से मंजूरी दे दे, क्योंकि पीएनबी सचिव के माध्यम से आठ और नौ तारीख को आंसर की जारी करने के लिए और दस तारीख को परिणाम घोषित करने को लेकर यहाँ से नोटिफिकेशन भेजा गया है शासन को। अब शासन पर डिपेंड करता है कि वो इस मुद्दे को लेकर कब तक परमिशन देते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।